Hello and welcome friends, मैं हूं Vikesh और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel hacking master all in one. तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं आपको YouTube के कुछ नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूं जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। जी हाँ दोस्तों, तो क्या है वो अपडेट जानने के लिए देखते रहिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो अपडेट आया है ये कुछ शॉर्ट्स को लेकर आया है और कुछ जो है अपनी ऑफिशियल यूट्यूब को लेकर जो है आया हुआ है। ओके, तो दोस्तों जो पहला जो अपडेट आया है वो दोस्तों यूट्यूब शॉर्ट्स की ड्यूरेशन को लेके। अब ये क्या है मैं यहाँ पर बता देता हूँ। तो दोस्तों आप सभी को पता है जब भी आप यूट्यूब शॉर्ट्स को क्लिक करते थे और उस कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करते थे तो वहाँ पर जो है पंद्रह सेकंड का जो टाइमिंग है, ड्यूरेशन है वो देता था। लेकिन अभी जो है आप वन मिनट यानी कि सिक्सटी सेकंड का वीडियो जो है क्रिएट कर पाओगे। यानी कि आप जब भी वीडियो को शूट करोगे तो वो जो है सिक्सटी सेकंड तक का वीडियो शूट हो पाएगा। यानी कि सिक्सटी सेकंड का वीडियो जो है आप आसानी से बनाकर पोस्ट कर सकते हैं यूट्यूब शॉर्ट्स पर। ओके, तो दोस्तों कुछ दिन पहले जो है मैंने वीडियोस बनाया था जिस पर मैंने बताया था कि यूट्यूब जो शॉर्ट्स की जो टैब है यानी कि जो ऑप्शन है उसे जो है मतलब कि मूव करेंगे। अब यहाँ पर मूव हो चुकी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं होम पेज पर आपको जो है यूट्यूब के होम पेज पर आपको होम के साइड पर आपको जो है शॉर्ट्स का आइकॉन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर एक्सप्लोर का जो ऑप्शन था वो दोस्तों ऊपर चला गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और फिर दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपने YouTube चैनल पर होम पेज पर आपको नीचे आपको देखने को मिलेगा शॉर्ट्स का एक मतलब कि आप कह सकते हैं एक टैब दिया गया है जहाँ पर कि आपका जितना भी शॉर्ट्स है सारा का सारा आ जाएगा, जिससे ये होगा कि आपके जो व्यूअर्स है वो आसानी से आपकी वीडियोस को, शॉर्ट्स वीडियो को फाइंड कर पाएंगे। ओके, तो दोस्तों अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो दोस्तों ये जो अपडेट है ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन अपडेट कह सकते हैं। ये दोस्तों जो अपडेट है वो टिकटॉक की तरह ही है। कैसे, यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। तो दोस्तों मान लेते हैं आपने एक वीडियो अपलोड किया है और उस वीडियो की जो भी ऑडियो है उस ऑडियो से बहुत सारे लोगों ने जो है आपका वीडियोस कॉपी किया है बोल सकते हैं, या फिर उस ऑडियो से बहुत सारे लोगों ने यूट्यूब शॉर्ट्स क्रिएट किया है, जैसा टिकटॉक पे होता था बिल्कुल ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपको पता चलने वाला है कि उस वीडियो से, उस ऑडियो से कितने लोग वीडियो क्रिएट किए हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा होगा, ठीक है। और साथ में वहाँ पर एक लिंक दिया जाएगा जिस लिंक पर क्लिक करके आप पता कर सकते हैं कि उस ऑडियो का ओरिजिनल वीडियो किसने अपलोड किया है, मतलब कि उस ऑडियो का ओरिजिनल वीडियो यहाँ पर आपको दिखाई देने लगेगा। तो दोस्तों ये जो अपडेट है बहुत ही अच्छा अपडेट है। अब बढ़ते हैं दूसरी अपडेट की ओर। तो दोस्तों यहाँ पर दूसरी अपडेट जो दिया गया है वो दोस्तों दिया गया है यूट्यूब शॉर्ट्स की जो परमिशन को लेके दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, वीडियो अपलोड करते समय यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, ठीक है।
जहां पर लिखा होगा कि कोई भी क्रिएटर आपकी वीडियो को यूज़ कर सकता है। ऐसा एक ऑप्शन आएगा जहां पर कि आपको टिक करना होगा। जैसे ही टिक करोगे वहां पर क्या होगा, आपकी जो भी ऑडियो है उस ऑडियो को यूज करके कोई भी शॉर्ट वीडियो बना पाएगा। जैसा टिकटॉक पे होता था, किसी की भी ऑडियो को आप जो है यूज करके वीडियो बना पाते थे, यहाँ पर भी ऐसा ही होगा। अब मान लेते हैं बहुत सारे लोगों ने आपकी ऑडियो को लेके वीडियोस बना दिया है, ठीक है। अब आप क्या करते हैं, यहाँ पर आप सेटिंग्स पर जाते हैं और उस टिक को अनटिक कर देते हैं या फिर एडिट कर देते हैं और जैसे ही सेव कर देते हैं उनका जो वीडियोस है वो मतलब कि म्यूट हो जाएगा। अगर आप उस वीडियो को डिलीट कर देते हैं तो उनका वीडियो अनलिस्टेड हो जाएगा प्लस म्यूट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, उनका जो वीडियोस है वो तीस दिन तक रहेगा और बाद में उनका जो वीडियोस है वो डिलीट हो जाएगा। लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। डिलीट होने से पहले यूट्यूब आपको एक मेल भेजेगा और जिस मेल पर कि आपको लिखा होगा कि आपकी एक वीडियो अनलिस्ट हो गई है, हम जो है इसे डिलीट करेंगे, ऐसा लिखा होगा। और वहाँ पर लिखा होगा कि आपने ये ऑडियो क्लिप यूज किया था और जो ओनर है वो वीडियो को डिलीट कर दिया है या फिर एडिट कर दिया है, ऐसा लिखा होगा। और वहाँ पर लिखा होगा आपकी जो वीडियोस है वो डाउनलोड कर लीजिए बोल के लिखा होगा। जब आप उस वीडियो को डाउनलोड करेंगे तो उस वीडियो का ऑडियो नहीं रहेगा, यानी कि म्यूट वीडियोस जो है डाउनलोड हो जाएगा। बाद में उसे आप जो है एडिट कर पाएंगे और जो है ऑडियो को ऐड करके आप जो है वीडियोस फिर से अपलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो दोस्तों ये जो अपडेट है ये चेक को लेके आया हुआ है। आप सभी को पता है चेक्स पर दो चीज़ें चेक की जाती है, पहला है कॉपीराइट स्ट्राइक और दूसरा है एड फ्रेंडली गाइडलाइन। अब यहाँ पर येलो डॉलर की बात की जा रही है। यहाँ पर क्या होता था, येलो डॉलर जो है चेकिंग सिस्टम है एड फ्रेंडली गाइडलाइन, उसे चेक करने में घंटों लग जाता था। मेरे एक फ्रेंड्स था जिसका भी एक यूट्यूब चैनल है, उन्होंने मुझे कॉल करके बताया कि मेरा जो है चार घंटे का दिखा रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा टाइम होता है, ठीक है। एक मिनट के वीडियोस पे अगर चार घंटा दिखाने लगा और प्रोसेसिंग लगने लगा तो ये बहुत टाइम हो जाएगा। तो ये एक बग था, ठीक है, डरने वाली कोई बात नहीं है। अभी जो है ये बग फिक्स हो गया है, तो ये अपडेट नहीं कहेंगे हम, ये एक बग था जिसे यूट्यूब ने फिक्स कर दिया है। तो दोस्तों ये था आज का नया अपडेट यूट्यूब की तरफ से। तो आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होंगी, अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें। अगर आपको ऐसे ही यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो बाय बाय दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।